हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों Class-11th Chemistry की बात करूं बच्चों, चैप्टर 1 स्टार्ट कर रहा हूं इस चैनल पर। Class-11th Chemistry में चैप्टर 1 स्टार्ट कर रहा हूं, ठीक है। और बच्चों मैं आपको एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि पुराने साल यानी 2023 का जो मैंने इस सेशन स्टार्ट किया था उसमें बहुत सारे चैप्टर के लेक्चर कंप्लीटेड हैं, वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। ये चैप्टर 1 है बच्चों। इस चैप्टर 1 में आप लोग पूरा बेसिक से पूरा जितना भी टॉपिक होगा पूरा हम आपको कंप्लीट कराएंगे। बस आप लोगों का एक ही चीज़ योगदान रहेगा, वीडियो को पूरा देखा करेंगे ताकि आप लोगों को पूरा विधिवत समझ में आए। चैप्टर वन जो होता है बच्चों, रसायन का इतिहास होता है, मूलभूत अवधारणाएं होते हैं। जैसे आज ही हम देखेंगे कि रसायन शास्त्र किसे कहते हैं, ठीक है, या रसायन शास्त्र के कितने अंग होते हैं, इनका विभिन्न क्षेत्रों में उपयोग कैसे होता है। तो आज का पहला लेक्चर है, पूरा पृष्ठभूमि रहेगा, इसलिए आप लोगों को लास्ट तक देखना है। फिर आपको कमेंट भी करना है बच्चों कि किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, उस टॉपिक के आधार पर हम आपको वीडियोज प्रोवाइड कर देंगे। तो चैप्टर 1 का नाम ही है कि रसायन शास्त्र का इतिहास एवं मूलभूत अवधारणाएं। तो उसी आधार पर पूरा पहले आप लोग इतिहास पढ़ेंगे, इसके बाद मूलभूत अवधारणाएं पढ़ेंगे। तो जो भी टॉपिक एग्जाम के लेवल से होगा, 2024 में जो आप एग्जाम देने वाले हैं, न्यू सेशन स्टार्ट हो चुका है, कुछ टॉपिक्स हट गए हैं, यानी जो चैप्टर हट गए हैं उनको हम नहीं पढ़ाएंगे बच्चों, तो आप लोग परेशान मत होना। सबसे पहले आप लोग समझेंगे रसायन शास्त्र है क्या, रसायन शास्त्र के अंतर्गत हम किसका अध्ययन करते हैं। जैसे मान के चलता हूं बच्चों, ये हमारा पेन है। अब इस पेन को आपने देखा, अब हमको समझना होगा पेन कि, किसी न किसी चीज से मिलकर बना होगा, ठीक है। उसका रासायनिक संगठन क्या है, उसमें रासायनिक अभिक्रिया किस प्रकार से होती है, तो इनका भी हम अध्ययन करेंगे। तो इन चीजों के अध्ययन के लिए एक विषय वस्तु तैयार कर दिया गया और उसको एक निश्चित नाम दे दिया गया जिसे हम रसायन शास्त्र कहते हैं। जैसे मान लीजिए आपका ये व्हाइटनर है, अब ये व्हाइटनर है कहीं ना कहीं किसी न किसी पदार्थ से बनकर, अ, बना हुआ है, और ये पदार्थ भी किसी न किसी संगठन से मिलकर बना हुआ है। मतलब इसके छोटे-छोटे मूलभूत पदार्थ होंगे जिससे मिलकर बना है, और इनके बीच भी कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हुआ होगा तब ये बना है। जैसे आपके घर में पानी, पानी तो सबके घर में रहता है, हमारे भी घर में है, तो पानी आपके घर में रखा हुआ है तो कहीं ना कहीं वो किन्हीं ना किन्हीं चीजों से मिलकर बना हुआ है, तो उनका हम अध्ययन करेंगे तो वो पूरा का पूरा भाग कह-, कहलाएगा रसायन शास्त्र। यानी जो भी हमें कोई पदार्थ दिख रहा है तो उसके संगठन मतलब किनसे मिलकर बना है और उनमें किस प्रकार से रासायनिक परिवर्तन हो रहा है, उनका अध्ययन करें तो रसायन शास्त्र कहलाता है। यानी वो एक वह शाखा है, विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हम पदार्थ पदार्थ के संगठन और उनमें होने वाले परिवर्तन का अध्ययन करते हैं, उसे हम रसायन शास्त्र कहते हैं। देखो, शाब्दिक रूप से आप पहले उसको माइंड में फिट करो तो आपको आसानी से क्लियर हो जाएगा। यदि आप लोग थोड़ा सा उसे ऐसे हवा हवाई में लोगे बच्चों तो दिक्कत हो जाएगी, इसलिए आप लोगों को समझना है, ठीक है। तो रसायन शास्त्र यदि आपसे पूछे कोई परिभाषा, तो रसायन शास्त्र विज्ञान की वह शाखा है जो पदार्थ के पदार्थ, उनके संगठन, गुणों तथा उनमें होने वाले परिवर्तन का अध्ययन कराती है, उसे हम रसायन शास्त्र कहते हैं। विधिवत आपको मैं बताते चलूंगा कितना लिखना है कितना नहीं लिखना है, उस हिसाब से आपको नोट्स भी बनाते चलना है। लेवोजियर को आधुनिक रसायन का जन्मदाता माना जाता है। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन बनता है कि आधुनिक रसायन का जन्मदाता किसे माना जाता है, तो लेवोजियर को। नोट में आप लोगों को थोड़ा यहाँ पर लिखना है कि Chemistry शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई थी, तो मिस्र से हुई थी बच्चों। Chemistry शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई थी, मिस्र से हुई थी। मिस्र का प्राचीन नेम था केम। क्या था बच्चों, केम। इसी शब्द के कारण रासायनिक क्रियाओं को कीमिया और इन क्रियाओं को जानने वालों को कीमियागर कहा गया। तो यहां से क्वेश्चन एक ही महत्वपूर्ण है कि Chemistry शब्द की उत्पत्ति कहां से हुई, मिस्र से, और आधुनिक रसायन के जन्मदाता किन्हें कहा जाता है, तो लेवोजियर को कहा जाता है। तो दो क्वेश्चन यहां से जनरेट हो रहा है, ओके। आधुनिक रसायन के जन्मदाता लेवोजियर और Chemistry शब्द की उत्पत्ति कहां से हुई, मिस्र से हुई थी। चलिए शाखाओं के बारे में बात करते हैं बच्चों की रसायन की शाखाएं क्या हैं। जैसे आपका अकार्बनिक रसायन, कार्बन से बने यौगिक का अध्ययन करेंगे तो उसे हम कार्बनिक रसायन के अंतर्गत रखेंगे, और जो कार्बन के अतिरिक्त जो अन्य यौगिक होंगे, जैसे एलिमेंट्स कितने हैं, 118 तत्व हैं। 118 तत्व में बच्चों आप लोग कार्बन को छोड़कर अन्य तत्वों से जो बना यौगिक होगा तो आपका क्या कहलाएगा, अकार्बनिक यौगिक होगा। और अकार्बनिक यौगिक का अध्ययन करेंगे तो उसे हम अकार्बनिक रसायन के अंतर्गत रखेंगे। यानी रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कार्बन के कुछ यौगिक और अन्य सभी तत्वों के यौगिकों का अध्ययन किया जाता है उसे हम अकार्बनिक रसायन कहते हैं। लेकिन कार्बनिक रसायन में जंतु एवं पौधों से प्राप्त कार्बन यौगिक का अध्ययन किया जाता है। मतलब जो कार्बन का यौगिक होगा उसका यदि हम केवल अध्ययन करें वो कार्बनिक रसायन के अंतर्गत रखा जाता है। भौतिक रसायन में बच्चों इसके अंतर्गत रसायन के सभी शाखाओं के नियम एवं सिद्धांतों का अध्ययन किया जाता है। भौतिक में केवल और केवल सिद्धांत ही तो हम पढ़ते हैं, जिसका भी सिद्धांत, बर्नौली का सिद्धांत, कूलाम का सिद्धांत, जितना भी आप लोग फिजिक्स में पढ़ते हो तो केवल और केवल उपग्रह का सिद्धांत, प्रक्षेपण का सिद्धांत, उपग्रह किस प्रकार से गति करता है, तो पूरा सिद्धांत पढ़ा जाता है। तो हम यदि Chemistry का कोई भी सिद्धांत पढ़ रहे हैं तो फिर उसको हम भौतिक रसायन के अंतर्गत रखते हैं। वैश्लेषिक मतलब खोज, इसके अंतर्गत तत्वों एवं यौगिकों के आकलन एवं पहचान का अध्ययन करने में, भाई नए तत्वों के योग में, नए यौगिकों की खोज में हम जिन चीजों का अध्ययन करते हैं उसे वैश्लेषिक रसायन कहते हैं। औद्योगिक रसायन क्या कह सकते हैं? इसके अंतर्गत उद्योगों से संबंधित रसायन का अध्ययन करते हैं। ठीक है, उद्योग में किन प्रकार के रसायनों का हम उपयोग करेंगे उनका अध्ययन किया जाएगा। जैव रसायन बच्चों, इसके अंतर्गत सूक्ष्म जीवों में होने वाले परिवर्तन का अध्ययन करते हैं, किस प्रकार से जीवों में परिवर्तन होता है। इसी प्रकार नाभिकीय रसायन की बात आ जाए तो नाभिकीय क्रियाएं, परमाणु संरचना, समस्थानिक, रेडियो सक्रियता, इनका यदि अध्ययन करेंगे तो हम नाभिकीय रसायन कहेंगे। अभी थोड़ा सा ये बेसिक है इसलिए मैं इसको हवा हवाई में पढ़ा रहा हूं। जब इनको मतलब एक प्रकार से जैसे मान लीजिए रेडियो सक्रियता क्या है, समस्थानिक क्या है, नाभिकीय अभिक्रियाएं क्या है, परमाणु की संरचना कैसे हम अध्ययन करेंगे, तो इस पर जब हम पहुंचेंगे ना तो उसको हम बहुत बेहतर तरीके से आपको कराएंगे, बिल्कुल आप निश्चिंत रहें, बस आप लोग पढ़ते चलें। ठीक है, तो ये आज का हमारा जो मेन टॉपिक है बच्चों, तो बेसिक ही है, इसलिए बहुत ज्यादा हम फोकस नहीं करेंगे इस पर। इसमें जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है वो मैंने मेंशन कर दिया है। आगे देखो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, जैसे विभिन्न रसायनों, विभिन्न क्षेत्रों में रासायनिक रसायन का उपयोग होता है, जैसे खाद्य पदार्थों में रासायनिक खाद्य के रूप में, खाद्य पदार्थ संरक्षक के रूप में, मिलावट के परीक्षण हेतु हम रसायन का प्रयोग करते हैं। इसी प्रकार बच्चों दवाओं में भी इनका प्रयोग किया जाता है, जैसे कीटाणुनाशी के रूप में, बीमारियों के लिए टीका लगाने के लिए, एंटीसेप्टिक अन्य दवाओं के लिए, टेक्साल सिस्प्लेटिन कैंसर के इलाज के लिए। जैसे फिनाल का प्रयोग करते हैं, फिनाल को हम क्या करते हैं कि फर्श को साफ करने के लिए करते हैं। ये सब क्या है बच्चों, रसायन है ना। जैसे आप सेरिडान टेबलेट खाते हैं, ये रसायन ही है, ठीक है। सेरिडान आप सिर दर्द के लिए, या मान लीजिए और कई सारे होते हैं, आ, कई सारे टेबलेट होते हैं जो केमिकल से ही मिलकर बने होते हैं, तो पूरे के पूरे दवाओं के रूप में हम Chemistry का प्रयोग करते हैं। औद्योगिक क्षेत्र में जैसे विभिन्न प्रकार के रासायनिक अभिक्रियाओं को संपन्न करा के पेंट, वार्निश आदि बनाते हैं। प्लास्टिक तथा बैकेलाइट, टेफ्लॉन, पॉलीथीन के निर्माण में हम औद्योगिक क्षेत्र से ही इनका प्रयोग करते हैं बच्चों। सीमेंट, कांच, सिरेमिक उद्योग, जैसे सीमेंट में आप जिप्सम का प्रयोग करते हो, है ना, करते हो कि नहीं करते हो, तो इस प्रकार से रसायन इन चीजों में उपयोगी होता है। ऊर्जा के क्षेत्र में भी प्रयोग किया जाता है, पेट्रोलियम है, कोयला है, लकड़ी है, परमाणु ऊर्जा है, नाभिकीय ईंधन, नाभिकीय ऊर्जा में। ये थोड़ी बेसिक चीजें हैं, आप लोगों को लिखना है तो लिख सकते हैं, मैं तो पूरा लिख लेता हूं बच्चों ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके यदि आप नोट्स बनाते हैं। इलेवेंथ क्लास का ये पहला लेक्चर है और आप निश्चिंत रहें। अभी ये पहला लेक्चर ऐसे ही हवा हवाई में इसलिए क्योंकि यहाँ से कुछ एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे युद्ध क्षेत्र में हम टीएनटी का प्रयोग करते हैं, नाइट्रोग्लिसरीन का भी प्रयोग करते हैं, डायनामाइट का प्रयोग करते हैं, विषैला गैस, लेविसाइट, फास्फीनिन का प्रयोग किया जाता है, युद्ध क्षेत्र में करते हैं बच्चों। तो इनका आप लोग थोड़ा सा एक एक बार पढ़ लो। हाँ, जैसे कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो एग्जाम पे नहीं पूछे जाते, लेकिन थोड़ा सा एक बार आप लोग पढ़ लोगे बच्चों तो वो आपको हमेशा के लिए थोड़ा सा हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो आज हम पहला लेक्चर लेकर आए हैं और आप लोगों का क्या डिमांड रहेगा भाई साहब, आप लोगों के ऊपर है कि हम आगे का वीडियो लाएं कि नहीं लाएं। अभी मैं कई दिन से सोच रहा था, बच्चे भी कमेंट कर रहे थे सर इलेवेंथ क्लास का कब सेशन स्टार्ट होगा, इलेवेंथ क्लास का आप नहीं पढ़ा रहे हैं। तो इलेवेंथ क्लास का पहला लेक्चर है और आप लोग चाहेंगे कि ऐसे हम वीडियो लाते रहें तो आप लोगों के लिए मैं हेल्प करूंगा, ये मेरा वादा है। बस आप लोगों का प्यार सपोर्ट बना रहे। हम कोशिश यही करेंगे जो एग्जाम में पूछा जाए ऐसे टॉपिक पर हम कवर कराएं, जैसे द्रव्यमान संरक्षण का नियम, लैंडोल्ट का प्रयोग, गुणित अनुपात का नियम, व्युत्क्रम अनुपात का नियम। तो एक कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि सीधा एग्जाम में पूछने की पूर्ण संभावनाएं रखते हैं। तो बच्चों उन चीज़ों को तो बिल्कुल नहीं छोड़ना है ना, तो आप लोग निश्चिंत रहें। फिलहाल ये छोटी मोटी चीज़ों को आप लोग एक दो बार देख लें, पढ़ लें, बाकी इसको रट्टाफिकेशन नहीं करना है कि यहाँ एग्जाम में, एनुअल एग्जाम में पूछा जाएगा। इस चीज़ के लिए आप निष्फिक्र रहें, ओके। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। प्यार सपोर्ट बनाए रखिएगा, नए चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। जय हिंद, वंदे मातरम।